नमस्कार दोस्तों, मैं विजय आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने चैनल में। दोस्तों आज के वीडियो में स्पेशली हम मैथ के क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे जो कि चैप्टर lasa masa से रिलेटेड होगा। दोस्तों ओवरऑल जो है lasa masa के चैप्टर के क्वेश्चन होंगे, स्पेशली SSC GD के एग्जाम के लिए और अदर एग्जाम्स के लिए भी हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करेंगे। स्पेशली वही क्वेश्चन हम लेकर के यहाँ पर आए हैं जो बार बार एग्जाम में रिपीट किया गया है। तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो के अंत तक आप बने रहें। दोस्तों चैनल को पहली बार विजिट करें तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अगर इसी क्वेश्चन देख रहे हैं कि दो संख्याओं का गुणनफल दिया गया है एक हज़ार पाँच सौ अड़सठ दिया गया दोस्तों, और lasa की बात करेंगे तो छप्पन दिया गया, फिफ्टी सिक्स दिया गया है, तो Masa यहाँ पर पूछ रहा है। इस तरह से एग्जाम में बहुत बार प्रश्न बनते हैं दोस्तों। सिंपल सा क्वेश्चन होता है, आपको करना क्या होगा कि आपको जो फार्मूला होता है दोस्तों, चार क्वेश्चन के लिए फार्मूला आपको रटना होगा। lasa इंटू Masa दोस्तों आपको करना है, और यहाँ पर ध्यान से समझेंगे, बराबर आपको first digit into second digit करना है। जब भी क्वेश्चन आपका इस तरह से बनेगा तो आपको एक फार्मूले याद करके रखना है, lasa गुणे Masa करना है, बराबर पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या करना है। इससे चाहे lasa पूछे तो भी निकल सकता है, Masa पूछे तो भी, और पहली संख्या पूछे या दूसरी संख्या पूछे, यहाँ से आप आसानी से निकाल सकते हैं। तो दोनों संख्याओं का जो फैक्टर दिया गया है, जो गुणनखंड मतलब कि जो दिया गया है दोनों का मल्टीपल करके दोस्तों वन फाइव सिक्स एट दिया गया, तो इसके नीचे हमने ये यहाँ पर रख दिया। अब बात होती है कि यहाँ पर lasa दिया गया, lasa फिफ्टी सिक्स दिया गया, इसके नीचे हमने रख दिया। Masa हमें ज्ञात करना है, Masa को एक्स हम मान लेते हैं या तो Masa को ऐसे ही रहने देते हैं। तो फिफ्टी सिक्स से आपको डिवाइड कर देना है, तो डिवाइड कर देंगे तो एक्स की वैल्यू निकल जाएगी, मतलब ट्वेंटी एट आपका। तो मतलब यहाँ पर सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन एग्जाम में रिपीटेड किए जाते हैं। तो lasa masa से जितने भी टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं वो सारे क्वेश्चन इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। आप प्लीज़ वीडियो के अंत तक आप बने रहें। यहाँ पर डी अल्टरनेटिव आपका पूरी तरह से राइट आंसर होगा, मतलब कि अभी स्टार्टिंग हम सिंपल क्वेश्चन ले रहे हैं, बाकी टफ क्वेश्चन लेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं एग्जाम में बहुत बार रिपीटेड है, तो आगामी एग्जाम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। तो आप इन क्वेश्चनों को अच्छे से देखें और सिंपली दोस्तों वहाँ पर अगले क्वेश्चन की अगर बात करेंगे तो वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करिए जो छः, आठ, बारह और सोलह से पूर्णतः विभाजित हो जाए। आपको बताना चाहेंगे कि जब lasa masa में छोटी छोटी संख्या बोलेगा तो हमें lasa ज्ञात करना है, बड़ी बड़ी संख्या बोलेगा तो Masa फाइंड आउट करने हैं। तो यहाँ पर ध्यान से समझेंगे, छः दिया गया है, आठ दिया गया है, डिजिटों को आप इस तरह से लिख लेंगे और भाग विधि से यहाँ पर हमने lasa निकाल लेना दोस्तों। तो इस तरह से आपको करना है। और यहाँ पर हम करने वाले हैं कि दो से इसको फैक्टराइज कर देंगे, दो तीन छः हो जाएगा, दो चौके आठ होगा, दो छंग बारह, दो आठ सोलह हो जाएगा। और इस तरह से इसको जहाँ तक पॉसिबल है कट कर देंगे। तो दो से कट कर देंगे तो तीन तो कटेगा नहीं, दो दूनी चार होगा, दो तीन छः, दो चौके आठ हो जाएगा। क्लियर। अब यहाँ पर तीन से कट कर देंगे दोस्तों तो ये दोनों तीन ख़त्म हो जाएंगे। और आगे हम अगर दो से डिवाइड कर देंगे तो दो से डिवाइड कर देंगे दोस्तों तो यहाँ पर दो ख़त्म हो जाएगा और दो दूनी चार हो जाएगा। तो कहने का मतलब जो फैक्टर निकल के आया दोस्तों यहाँ पर टू मल्टीपल टू Multiple two one second multiple two आपको करने हैं और यहाँ पर थ्री आपको लिख देना है। तो दो दूनी चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह तिया अड़तालीस आपका हो जाएगा। और जो आंसर निकल के आएगा दोस्तों अड़तालीस ही होगा। अल्टरनेटिव आप चेक कर लेंगे तो फर्स्ट अल्टरनेटिव ही आपका पूरी तरह से करेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करेंगे तो चार पहियों की परिधि 16 सेंटीमीटर, 24 सेंटीमीटर, 32 सेंटीमीटर और 40 सेंटीमीटर दिया गया है। वे एक साथ घूमना शुरू करते हैं। यदि प्रत्येक पहिया एक पूरा चक्कर लगाता है तो उसके द्वारा कम से कम कितने दूरी तय किया जाएगा। दोस्तों कम से कम का मतलब है कि हमें यहाँ पर lasa ज्ञात करना है, बड़ा बड़ा का बात बोलेगा तो Masa हमें फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर भागविधि से हमने करना क्या है, lasa फाइंड आउट कर लेना। सोलह लिख देना है दोस्तों इस तरह से, यहाँ पर चौबीस लिख देंगे और यहाँ पर बत्तीस, डिजिटों को आप आराम से लिख देंगे, चालीस लिखना है और इसको हमने यहाँ पर जो है दो से डिवाइड कर देंगे दोस्तों। तो सिंपल तरीके से दो लिखना है, दो से कट कर दिया तो दो आठ सोलह हो जाएगा। क्लियर, फटाफट इनको आप कर सकते हैं। चौबीस को कट कर दिया तो बारह हो गए दोस्तों। आगे यहाँ पर हमने सोलह लिख दिया और ये चीज़ आपका बीस आ जाएगा। फिर से दो से यहाँ पर डिवाइड कर देना है, दो से डिवाइड कर देंगे दोस्तों तो चार हो जाएगा, दो छंग बारह होगा, दो आठ सोलह हो जाएगा, दस हो जाएगा। क्लियर, फिर से हमने एक बार यहाँ पर कट करना है, थोड़ा सा यहाँ पर देख लेंगे, दो से कट कर देंगे दोस्तों तो यहाँ पर जो है दो दूनी चार, दो तीन छः होगा, दो चौके आठ, दो पंचे दस हो जाएगा। क्लियर, उसके बाद यहाँ पर फिर से वन सेकेंड दो से कट कर देंगे तो ये कट जाएगा, तीन बच जाएगा, दो दूनी चार और पाँच। जब डिजिटें अलग अलग हो जाएं दोस्तों तो सबको मल्टीपल हमें कर देना है, बस इतना ध्यान में रखना है। तो जो फैक्टर जो भी निकल के आया है दोस्तों यहाँ पर two multiple two multiple two multiple two करके, मतलब कि दो कितनी बार आया है, पाँच बार आया है। तो पाँच बार का मतलब होता है दोस्तों बत्तीस का, बत्तीस हो गया और थ्री है और एक फाइव है, तो इन सब का मल्टीपल अगर आप कर देंगे तो चार सौ अस्सी आपका निकल के आएगा। तो चार सौ अस्सी का मतलब होता है चार सौ अस्सी सी एम आपका आएगा आंसर। और अल्टरनेटिव में बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर फर्स्ट अल्टरनेटिव आपका पूरी तरह से राइट आंसर होगा। तो मतलब इस तरह से जब भी क्वेश्चन आएगा तो आपको इतना ही ध्यान देना है कि कम से कम का बात होता है कि lasa निकालेंगे आप भाग विधि से, और बड़ी से बड़ी या बड़ा से बड़ा वर्ड का इस्तेमाल करेगा तो आपको Masa फाइंड आउट करने हैं। देखेंगे प्रश्न को, दो संख्याओं का lasa जो है Masa का चालीस गुना है। कहने का मतलब है कि जो Masa अगर यहाँ पर कुछ मान लेते हैं दोस्तों, Masa को हमने अगर x मान लिया, वो खुद बोल रहा है कि Masa का चालीस गुना है, तो Masa अगर x आप माने हैं तो जो lasa होगा वो चालीस गुना का मतलब होता है कि चालीस एक्स हो जाएगा, मतलब उसका मल्टीपल हो जाएगा। यदि दोनों का फैक्टर गुणनफल मतलब एक वन वन फोर जीरो है तो यहाँ पर पूछ रहा है कि मासा क्या होगा, तो सिंपल सी बात है कि दोनों lasa masa हमने मान लिया। तो यहाँ पर करना क्या है कि आपको सूत्र जैसे कि बताया मैंने कि lasa गुणे Masa करने हैं और lasa गुणे Masa बराबर पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या। तो यहाँ दोनों संख्याओं का गुणनफल आपका दिया गया है, तो इस तरह से आपको रख लेना है। और यहाँ पर दोस्तों चालीस एक्स स्क्वायर होगा, चूँकि गुणा में घातें जुड़ती हैं, और यहाँ पर हम वन फोर फोर जीरो लिख देना है। जीरो से जीरो हम यहाँ पर कैंसिल कर देंगे दोस्तों। चार से डिवाइड करने की अगर बात करेंगे तो हमारा छत्तीस आ जाएगा, क्लियर। तो एक्स स्क्वायर बराबर अगर छत्तीस आ गया दोस्तों तो एक्स बराबर क्या होगा, छत्तीस का रूट लग जाएगा। तो रूट लगने का मतलब वर्गमूल हो जाएगा, एक्स की वैल्यू जो छः आ जाएगी, क्लियर। एक्स की वैल्यू छः का मतलब है दोस्तों कि एक्स की वैल्यू छः का मतलब Masa हमने फाइंड आउट कर लिया, चूँकि Masa को एक्स मान रखा था, तो डी अल्टरनेटिव प्रश्न के अकॉर्डिंग पूरी तरह से करेक्ट आंसर होगा। अगले प्रश्न की अगर बात करेंगे तो यहाँ पर दिया है कि टू की power three multiple three into five की पावर टू मल्टीपल सेवन दिया गया। इस तरह से फर्स्ट और टू की पावर फोर इंटू थ्री की power two multiple five multiple seven की पावर टू और गुणा करके इलेवन दिया गया। इस तरह से आगे दिया गया। दोस्तों बोल रहा है कि lasa ज्ञात करिए। आपको बताना चाहेंगे कि Masa का अगर पूछता है दोस्तों तो जो सब में कॉमन होता है वही Masa होता है। अगर lasa से प्रश्न बनता है तो आपको ध्यान में देना है कि जितनी भी टाइप के डिजिटें हैं पहले आपको वो रख लेना है। मतलब कि यहाँ पर तीनों में अगर हम मैच करेंगे दोस्तों तो दो दिखाई दे रहा है, दो रख देंगे, और तीन भी है। जितने वैरायटी के डिजिट हैं आप लिख देंगे, मतलब कि यहाँ पर दो है, तीन है, पाँच भी है, पाँच लिख दिया हमने दोस्तों। यहाँ पर सात है, सात लिख दिया, और यहाँ पर इलेवन लिख दिया। अब आपको lasa में करना क्या होगा, जब भी आपके एग्जाम में lasa से संबंधित प्रश्न आएगा तो पहले जितने वैरायटी के डिजिट दिए गए हैं दोस्तों रिपीटेड नहीं लिखना है। मतलब इस तरह से आपका दो है, दो भी लिख दिया, तीन है, पाँच है, सात है, सब लिख दिया। अब करना क्या होगा, दो का सबसे बड़ा पावर जो होगा उसको आपको लेना होगा, छोटे पावर को छोड़ देना है। जो दो का पावर सबसे बड़े की बात करेंगे, दो की पावर तीन है, दो की पावर चार है दोस्तों, दो की पावर यहाँ पर एक है, मतलब कुछ नहीं तो एक तो मानेंगे ही, तो यहाँ पर दो की पावर चार लेंगे, बड़े बड़े को पावर आप ले लेना है, वही आपका जो है आंसर हो जाएगा। तीन की पावर की बात करेंगे दोस्तों तो तीन की पावर फर्स्ट में एक दिया गया है, तीन की पावर दो, तीन की पावर तीन दिया, तो तीन की पावर तीन हमें लेना, जो बड़ा है वही लेना है। पाँच की पावर की बात करेंगे दो दिया गया है और यहाँ पर चार दिया गया, तो चार यहाँ पर हम ले लेंगे दोस्तों। सेवन की पावर की बात करेंगे तो दो दिया गया है, इसको ले लेंगे। इलेवन में कोई आ, सिंगल डिजिट है तो उसको भी हमने लेना है। अब इन सब का मल्टीपल ही जो होगा वही आंसर होगा। फिलहाल आगे मल्टीपल नहीं किया है, गुणा कर किया नहीं है, यही आपका आंसर हो जाएगा। मतलब जैसे आपके एग्जाम में पूछेगा वैसे ही आपको करने हैं। तो सी अल्टरनेटिव आपका पूरी तरह से करेक्ट आंसर होगा। तो ध्यान से समझेंगे, जितने वैरायटी के डिजिट होगा पहले लिखना है और बड़े पावर्स को रखना है, बस वही आपका आंसर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर अगले प्रश्न की अगर बात करेंगे तो प्रश्न है कि दो संख्याओं का जो Masa दिया गया है, ध्यान से समझेंगे, जो Masa है आपका 16 दिया गया है और यहाँ पर दिया गया तथा उसका अंतर की अगर बात करेंगे तो डिफरेंट की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर 16 दिया गया दोस्तों और संख्या ज्ञात करिए। तो इस तरह से प्रश्न आपके एग्जाम में आया हुआ है, तो ध्यान से समझें कि इन प्रश्नों को किस तरह से सिंप्लीफाई करना है। फिलहाल यहाँ पर अल्टरनेटिव से क्वेश्चन को सिंप्लीफाई कर सकते हैं दोस्तों। ये अगर यहाँ पर हम 16 से मासा, चूँकि 16 दिया गया है, अगर मासा से डिवाइड हम करेंगे डिजिटों को लेकर के, तो यहाँ पर जो फर्स्ट अल्टरनेटिव में चौ चौंसठ और अस्सी दिया गया है दोस्तों, ये पूरी तरह से डिजिबल है और ये सोलह से कट जा रहा है, तो आपका जो आंसर होगा फर्स्ट अल्टरनेटिव ही होगा। अगर 16 से अदर डिजिटों को डिवाइड करेंगे तो दोनों डिजिट डिवाइड नहीं होगा। इससे सिद्ध होता है दोस्तों कि फर्स्ट अल्टरनेटिव ही आपका पूरी तरह से करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों जैसे कि अगले प्रश्न की अगर बात करेंगे तो एक चार metre into three point two metre माप वाले कमरे के संपूर्ण फर्श पर बिछाने के लिए कम से कम कितने एक रूप वर्गाकार टाइल्स की आवश्यकता पड़ेगी, मतलब सेम सेम माप की कितनी टाइल्स टाइल्स की आवश्यकता पड़ेगी दोस्तों, ये प्रश्न है। तो यहाँ पर हमने पहले क्या करना है कि मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेना दोस्तों, तभी आपका आंसर होगा। एक मीटर बराबर हंड्रेड सी एम होता है, जैसे कि आपको पता है। तो यहाँ पर आपका चार मीटर का मतलब चार सौ सी एम आपका हो जाएगा, क्लियर। दूसरे की बात करें दोस्तों, डबल जीरो यहाँ पर लग जाएगा तो तीन सौ बीस हो जाएगा, जैसे कि सी एम में कन्वर्ट कर देंगे तो भाई हंड्रेड से गुणा करेंगे, थ्री पॉइंट टू में हंड्रेड से गुणा कर दिया तो एक अंक दशमलव लगा दिया तो तीन सौ बीस बच गया। इसमें कम से कम का मतलब जो मासा निकालेंगे तो दोनों में कॉमन्स निकल जाएगा, पता चल जाएगा कितने माप की टाइल्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो बात होती है कि यहाँ पर हम 80 मल्टीपल जो है अगर करते हैं दोस्तों फाइव, क्लियर, तो पाँच अड़तालीस मतलब ये हो गया। दूसरे सेक्टर की अगर बात करें दोस्तों तो 80 गुणे चार कर सकते हैं। अब ये मैं किस लिए कर रहा हूँ, क्योंकि 80 80 दोनों में कॉमन है। तो अगर मासा की अगर हम बात करेंगे तो मासा हमारा जो निकल के आएगा दोस्तों 80 निकल के आएगा। 80 का मतलब है कि जो माप चाहिए हमें 80 का चाहिए और कितना कितनी टाइल्स की आवश्यकता होगी, ये कैसे चल, पता चलेगा। पता इससे ऐसे चलेगा कि दोस्तों यहाँ पर जो माप दिया गया 400 इंटू कर दिया है हमने, क्या 320 कर दिया। अब भाग यहाँ पर लगा देंगे पता चल जाएगा। 80 अस्सी माप का हमें मुझे चाहिए तो फर्स्ट के लिए सेकंड के लिए हमने लिख दिया। डबल जीरो से यहाँ पर दोस्तों डबल जीरो कैंसिल कर दिया। अब इसको आप पूरी तरह से डिवाइड कर देंगे, कट कर देंगे तो 20 आ जाएगा, क्लियर। तो प्रश्न के अकॉर्डिंग जो है 20 जो है एक रूप वर्गाकार टाइल्स की आवश्यकता पड़ेगी पूरे फर्श को बिछा संपूर्ण बिछाने के लिए। तो अल्टरनेटिव की बात करें दोस्तों तो सी अल्टरनेटिव आपका पूरी तरह से करेक्ट आंसर होगा। प्रश्न की बात करेंगे तो दो संख्याओं का रेशियो थ्री रेशियो यहाँ पर फोर आपका दिया गया है और यहाँ पर lasa की बात करेंगे तो 240 दिया गया है, तो प्रश्न सबसे छोटी संख्या ज्ञात करिए। तो आपको मैंने बताया था दोस्तों कि पहली संख्या को हमने यहाँ पर थ्री एक्स मानना है और दूसरी संख्या को हमने फोर एक्स मानना है। उसके बाद मैंने बताया था कि lasa गुणे Masa होता है, तो फिलहाल यहाँ पर Masa एक्स मान लेंगे, lasa को 200 यहाँ पर जो है 40 हमने लिख दिया। अब करना क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर हमने तीन चौके बारह हो गया, बारह एक्स स्क्वायर हो गया और यहाँ पर हमने x multiple कर दिया 240, तो दोनों साइड में एक एक x हमारा कैंसिल हो जाएगा, तो बारह एक्स बराबर क्या हो जाएगा, 240 हो जाएगा, बारह दूनी चौबीस हो जाएगा, मतलब x की जो वैल्यू निकल के आएगी वो 20 निकल के आ जाएगी। क्लियर, x की वैल्यू हमने फाइंड आउट कर लिया दोस्तों। अब करना क्या है कि सबसे छोटी संख्या ज्ञात करना है, तो छोटी का मतलब थ्री एक्स होगा दोस्तों, बड़ी का मतलब है कि हमारा फोर एक्स होगा, तो फोर एक्स हमारा बड़ा होगा, हमें छोटा पूछ रहा है तो थ्री मल्टीपल यहाँ पर बीस कर देना है और जो साठ निकल के आएगा वही आपका पूरी तरह से आंसर करेक्ट होगा। तो छोटी संख्या आपका साठ होगा दोस्तों, बी अल्टरनेटिव पूरी तरह से करेक्ट होगा। अगर यहाँ पर बड़ी की बात करेगा तो हमें करना क्या होगा, फोर इंटू बीस कर देना है, चार दुनिया आठ, मतलब कि अस्सी निकल के आंसर आ जाएगा आपका। अगर बात करेंगे तो आप बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करिए जो यहाँ पर दिया एक हज़ार दो सौ पचास और एक हज़ार छः सौ पंद्रह को विभाजित करने पर शेष क्रमशः चार और पाँच बचे। तो यहाँ पर सिंपल तरीके से पहले डिजिट को लिखना, इस तरह से क्वेश्चन आएगा दोस्तों, तो पहले डिजिट जो लिखा है उसको आपको यहाँ पर लिख देना है और ध्यान से समझेंगे। और यहाँ पर जो शेष की बात करेगा दोस्तों तो पहले में चार आपको लेस करना होगा और दूसरे में आपको पाँच लेस करना होगा। लेस करने के प्रोसेस कवर करने के बाद जो दोस्तों आएगा वो पहले का आपका यहाँ पर बारह जो है छियालीस आ जाएगा और दूसरे की अगर बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर हमारा जो है A one six one zero आ जाएगा। क्लियर, तो अब यहाँ पर बात होती बड़ी से बड़ी संख्या पूछ रहा है, तो जैसे कि मैंने बताया बड़ी बड़ी Masa होता है दोस्तों, छोटी छोटी की बात करेगा तो हमें lasa ज्ञात करना होता है। तो अब हमें फाइंड आउट कर लेना है इसका जो है Masa. तो यहाँ पर बारह छियालीस लिख दिया, बराबर कर दिया दोस्तों, यहाँ पर वन सिक्स वन जीरो लिख दिया। अब सिंपल तरीके से फैक्टर कर देना दोस्तों, फैक्टर का मतलब टू मल्टीपल सेवन कर देंगे और into nine eighty eighty nine हो जाएगा। क्लियर, इसका फैक्टर करेंगे दोस्तों तो टू इंटू आपका सेवन और इंटू फाइव हो जाएगा और यहाँ पर जो रिमेन होगा वो ट्वेंटी थ्री हो जाएगा। क्लियर, तो बात होता है दोस्तों कि इसमें कॉमन की अगर बात करेंगे, दोनों में कॉमन क्या है तो टू इंटू सेवन है, बाकी कोई कॉमन नहीं है, कॉमन ही Masa होता है, आपको पता है कि सात दूनी चौदह हो जाएगा दोस्तों। जो आंसर निकल के आएगा वो आपका बी अल्टरनेटिव पूरी तरह से राइट आंसर होगा। तो इस तरह से जब भी एग्जाम में प्रश्न होगा सिंपल वे से आप सिंप्लीफाई कर सकते हैं।
दोस्तों यहाँ पर अगले प्रश्न की बात करेंगे, दो संख्याओं के योग 528 दिया गया, मासा यहाँ पर 33 दिया गया, तो प्रश्न है कि संभावित जोड़े कितने बनेंगे। तो इस तरह से जब प्रश्न होगा तो मासा से ही आपको पहली और संख्या दूसरी संख्या से मल्टीपल करना होगा। कहने का मतलब कि अगर हम पहली संख्या को x मानते हैं तो तैंतीस एक्स कर देंगे, दूसरी को मानेंगे दोस्तों b तो तैंतीस बी आपको कर देंगे, मतलब मासा जो होगा उसके साथ पहली और दूसरी संख्या का गुणा करना होगा। और उसके बाद इसका योग दिया है दोस्तों 528, तो हमने जोड़ करके 528 रख दिया। अब सिंपल तरीके से दोस्तों 33 हमने कॉमन ले लेना है और a plus B आपका बच जाएगा। क्लियर, तो 528 आपको रखना है। यहाँ पर दोस्तों अगर प्लस है तो प्लस लेना है, माइनस है तो माइनस होगा, और गुणा है दोस्तों तो गुणा होगा। तो यहाँ पर a plus B का मतलब होता है दोस्तों हम 33 से इसको डिवाइड कर देंगे जब तो 16 आपका आ जाएगा। मतलब आप जोड़े ऐसे बनाने दोस्तों जिसमें 16 दो संख्याओं को जोड़ने पर आ जाए। तो अगर यहाँ पर एक में 15 जोड़ दिया दोस्तों तो एक जोड़ा कवर हो जाएगा, 16 आपका हो जाएगा। बात करेंगे दोस्तों 2 और यहाँ पर 14, तो ये चीज़ें 16 हो रहा है दोस्तों, लेकिन इसको गलत इसलिए काट दिया जाएगा क्योंकि आपको विषम लेना है, सम नहीं लेना है। तो 3 प्लस थर्टीन कर देंगे तो भी 16 हो जा रहा है, और जहाँ पर संख्याएं रिपीट होंगी वहाँ से छोड़ देंगे। 4 प्लस बारह करेंगे ये भी हो जाएगा दोस्तों, लेकिन सम है उसको हमको छोड़ना है। 5 प्लस इलेवन ले लेंगे, इसका मतलब ही 16 हो रहा है, तो तीसरा जोड़ा बन गया दोस्तों। अब यहाँ पर बात होती है अगर हम यहाँ पर सेवन प्लस नाइन ले लेंगे तो हमारा बात जो है ये भी जोड़ा बन जाएगा दोस्तों। और जैसे एट के बाद लेंगे तो संख्या पर जो है रिपीटेड हो जाएंगी फिलहाल यहाँ पर। और जोड़े की बात करें दोस्तों तो ओवरऑल जो चार जोड़े बनेंगे। क्लियर, तो अल्टरनेटिव अकॉर्डिंग डी आपका पूरी तरह से करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों दिया गया कि विद्युत उपकरण 60 सेकंड बाद जो है और दूसरा बासठ सेकंड के बाद बजता है और दोनों एक साथ 10 बजे जो है सुबह बजते हैं, तो वो फिर कब बजेंगे। दोस्तों इस तरह से घंटी से रिलेटेड क्वेश्चन होगा या ऐसे उपकरण जो बजने से रिलेटेड होगा, तो पहले आपको lasa निकालना होगा दोस्तों। lasa निकालने के बाद टाइम को मिनट में कन्वर्ट करके या घंटे में जो भी पॉसिबिलिटी होगी कनेक्ट करके इसमें टाइमिंग में क्या करना होगा, ऐड कर देना होगा। तो यहाँ पर सिंपल तरीके से साठ और बासठ का हमें क्या करना होगा, तुरंत दोस्तों lasa ले लेना होगा। जब भी घंटी से संबंधित यातायात लाइट से संबंधित जब भी प्रश्न एग्जाम में बनेगा आपको केवल और केवल lasa निकालना है दोस्तों। यहाँ पर साठ और बासठ का lasa की अगर बात करेंगे दोस्तों तो एक हज़ार आठ सौ साठ सेकंड आएगा, चूँकि सारी यूनिट सेकंड में है तो जो lasa होगा वो भी सेकंड में होगा। अब करना क्या होगा कि इसको हमें साठ से डिवाइड कर देना है। साठ से डिवाइड कर देंगे दोस्तों तो जो निकल के आएगा वो मिनट में निकल के आएगा, मतलब कि यहाँ पर जो मिनट में निकल के आएगा दोस्तों वो आपका थर्टी वन मिनट हो जाएगा। क्लियर, थर्टी वन मिनट का मतलब दोस्तों थर्टी वन में साठ से गुणा कर देंगे एक हज़ार आठ सौ साठ हो जाएगा। तो, तो आपको करना क्या होगा कि दस टाइमिंग जीरो जीरो दिया गया तो थर्टी वन आपको ऐड कर देना है दोस्तों। तो थर्ड तीस थर्टी वन आपका आंसर हो जाएगा। अगर अल्टरनेटिव की बात करेंगे तो फर्स्ट आपका पूरी तरह से करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों यहाँ पर अगले प्रश्न की अगर बात करेंगे तो ए की पावर टू, बी की पावर फोर, सी की पावर सिक्स, इस तरह से थ्री दिया गया है दोस्तों और मासा पूछ रहा है। तो जैसे मैंने lasa में बताया कि जो बड़ा बड़ा होगा उसको लेना, छोटा मासा में आपको लेना है दोस्तों। मतलब कि ए की पावर दो बात करेंगे तो सब में अवेलेबल है तो आपने इसको निकाल लेना है। बी की पावर थ्री अवेलेबल है, इसको निकाल लेना है, मतलब सी की पावर टू निकल जाएगा। मतलब कि जो सब में हो, तीनों में हो, वही मासा होगा। तो अल्टरनेटिव सी ही आपका पूरी तरह से करेक्ट आंसर होगा और जीरो नाइन इस तरह से लिख देना है और यहाँ पर जोड़ा इस तरह से बना लेना है दोस्तों। अब करना क्या होगा कि यहाँ पर हम चेक करेंगे कितनी बार जाएगा, तो नाइन टाइम जाएगा दोस्तों, तो नौ नौ इक्यासी हो जाएगा। क्लियर। तो जितनी बार ले जाएंगे इसको आपको ऐड भी करना है, तो अठारह हो गया। यहाँ पर लेस कर देंगे तो हमारा अठारह आ जाएगा। क्लियर। और अगले जोड़े को आपको जीरो नाइन को उतार लेना है। फिर से चेक करेंगे, नाइन टाइम जाएगा और नौ टाइम जाएगा तो नाइन यहाँ भी आपको लिखने हैं। तो नौ से तीनों डिजिटों में मल्टीपल कर देंगे दोस्तों तो हमारा कितना हो जाएगा यहाँ पर जो है सत्रह जीरो एक हो जाएगा। क्लियर। अब यहाँ पर वंस अगेन लेस करने हैं, एक सौ आठ आपका आ जाएगा। और जो रिमाइंडर है, जो शेष है दोस्तों, आपको करना क्या होगा, जो डिजिट आपका अवेलेबल कराया गया है डबल नाइन जीरो नाइन, इनमें आपको करना क्या होगा, माइनस जो है वन हंड्रेड एट को लेस करना होगा। लेस कर देंगे दोस्तों तो हमारा जो आएगा आंसर आएगा नाइन एट जीरो वन आ जाएगा। क्लियर। तो दोस्तों ये आपका आंसर है। अगर हम यहाँ पर करेक्ट आंसर की बात करें तो फर्स्ट अल्टरनेटिव पूरी तरह से आपका राइट आंसर होगा। दूसरा पर अगले प्रश्न की बात करें तो वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करें जो सत्ताईस, बयालीस, तिरसठ और चौरासी से भाग देने पर प्रत्येक दशा में एक ही शेष बचता है। तो इस तरह से प्रश्न होगा दोस्तों। पहले हमें डिजिट का lasa निकालना होगा। lasa का मतलब होता है कि हमें यहाँ पर सत्ताईस ले लिया दोस्तों, बासठ ले लिया और यहाँ पर तिरसठ ले लिया और यहाँ पर जो है एटी फोर ले लिया। अब इन सब का हमने करना क्या होगा, lasa फाइंड आउट कर लेना होगा। अगर lasa की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आपका जो lasa निकल के आएगा सेवन फाइव सिक्स करके आ जाएगा। और प्रत्येक दशा में अगर शेष एक, यहाँ पर बच रहा है इक्कीस तो आपको उसको यहाँ पर ऐड कर देना होगा। ऐड कर देंगे तो आपका आंसर हो जाएगा। जब प्रश्न में ये शब्द बोलेगा कि प्रत्येक दशा में इक्कीस शेष बचता है या कुछ और बचता है तो आपको जोड़ देंगे तो seven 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 three time आ जाएगा। अल्टरनेटिव की बात करें दोस्तों तो सी आपका राइट आंसर होगा। बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है तो इन क्वेश्चनों पर ध्यान दें। तो बस इस वीडियो में इतना ही। मैंने जितने टाइप के एग्जाम में lasa Masa से रिलेटेड क्वेश्चन बनने हैं उन सब क्वेश्चनों पर हम डिस्कस कर दिए हैं इस वीडियो में। तो बस इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।